आमतौर पर लोग गन रखने के शौकीन होते हैं। किसी के पास लाइसेंस के साथ गन होती है और किसी के पास विदाउट लाइसेंस जो वो गन होती है। आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि अगर कोई भी पर्सन जो है वो विदाउट लाइसेंस गन रखता है तो उसकी क्या Punishment है, या फिर अगर वो गन रखता भी है और उस गन को यूज भी करता है तो उसकी Punishment क्या है, या फिर कोई भी अगर मैन्युफैक्चर करता है किसी भी गन को, इलीगली गन को बनाता है या फिर उसको ट्रांसफ़र करता है या फिर उसका सेल परचेज का काम करता है तो उसकी क्या Punishment रहने वाली है। सो फ्रेंड्स, मैं हूं मोहित और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Legal Attack. तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं गन के रिगार्डिंग पुनिशमेंट्स। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि गन जो है अगर कोई भी इलीगली रखता है वो एक अलग चीज़ है, और अगर वो उस गन को रखता भी है और साथ में यूज भी करता है तो वो एक अलग चीज़ है। ये दोनों अलग-अलग चीज़ है। इसके अलावा अगर मैन्युफैक्चर करता है या फिर सेल परचेज करता है तो वो भी एक अलग चीज़ है। तो इसके रिगार्डिंग जो एक्ट डील करता है वो है arms act 1959, जो कि 2019 में अमेंड भी हुआ था। पहले जो इनके रिगार्डिंग अलग Punishment थी, लेकिन अब जो लेटेस्ट Punishment है वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर आप सिर्फ इलीगल जो गन है, बंदूक है, वो अपने पास रखते हैं तो उसकी क्या Punishment रहने वाली है। तो अगर आप विदाउट लाइसेंस गन को सिर्फ रखते हैं तो पहले जो Punishment थी वो थी 3 साल से लेकर 7 साल तक की Punishment हो सकती थी 2019 से पहले, लेकिन अब 2019 में अमेंडमेंट के बाद जो Punishment है वो बढ़ा दी गई है। अब अगर कोई भी पर्सन बिना लाइसेंस के कोई भी गन रखता है तो उसकी जो Punishment है वो 7 साल से लेकर 14 साल तक हो गई है। मतलब जो पहले Punishment थी उसकी ऑलमोस्ट डबल कर दी गई है। और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि इस Punishment के अलावा जो है वो फाइन भी लग सकता है। हाँ, कुछ केसेस में जो कोर्ट है वो स्पेशल रीजन देके जजमेंट में इसकी Punishment जो है वो कम कर सकती है। अब सेकेंडली हम बात कर लेते हैं कि अगर कोई भी पर्सन जो है वो गन रखता भी है और उसके साथ साथ उसको यूज भी करता है तो उसकी जो है अलग से Punishment है। अब क्या है कि गन रखने के लिए आपने जाना कि 7 से 14 साल तक की Punishment है, तो अगर कोई भी पर्सन उस गन को यूज भी करता है तो उसकी भी 7 से लेके 14 साल तक की Punishment है और उसके साथ जो है वो फाइन भी लग सकता है। ये तो है arms act के अंदर। और अगर उसको यूज किया है, मान लीजिए किसी को अटेम्प्ट किया है मर्डर करने के लिए तो उसके लिए अलग से जो आईपीसी की धारा 307 लगती है, उसकी अलग से Punishment होगी। अगर या फिर उसी गन से किसी का मर्डर किया है तो उस सिचुएशन में क्या है 302 जो आईपीसी की धारा है वो लगती है, जिसकी Punishment टिल डेथ भी है, जिसकी Punishment लाइफ टाइम तक की भी हो सकती है। अब थर्ड हम बात कर लेते हैं कि अगर कोई भी इलीगल जो गन है उसको मैन्युफैक्चर करता है बिना किसी लाइसेंस के, या फिर उसको सेल करता है, या फिर उसको ट्रांसफ़र करता है, तो उसकी Punishment क्या रहने वाली है। तो इसमें यह है कि अगर कोई भी पर्सन बिना किसी लाइसेंस के किसी भी गन को मैन्युफैक्चर करता है, बनाता है, या फिर उसको सेल या फिर परचेज करता है, या फिर उसको एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे ट्रांसफ़र करता है, तो जो उसकी Punishment है वो है सात साल से लेकर लाइफ टाइम तक की भी Punishment हो सकती है, और इसके साथ साथ जो है वो फाइन भी देना पड़ सकता है। सो फ्रेंड्स, ये थी पुनिशमेंट्स गन के रिगार्डिंग कि अगर कोई भी पर्सन गन रखता है या फिर उसको यूज करता है या सेल परचेज का काम करता है तो उसकी Punishment क्या रहती है। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लीगल टॉपिक से रिलेटेड बहुत ही बढ़िया वीडियो इस चैनल पे आने वाली है। Thank you so much, bye bye.